इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mucinac 20% Injection एक मारक दवा है। इसका इस्तेमाल पैरासिटामोल के ओवरडोज, यानी कि जब आपने बहुत ज़्यादा पैरासिटामोल दवा ले ली हो, के इलाज में किया जाता है। यह आपके लिवर को सुरक्षित रखता है और चोट को कम करने में मदद करता है। Mucinac 20% Injection को डॉक्टर की देखरेख में एक इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है। डॉट आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। इस दवा को लेते समय हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में रैश और हाइव्स शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको अस्थमा है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं, क्योंकि इस दवा को लेते समय नज़दीकी निगरानी की ज़रूरत होती है। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।